क्या आप भी डोसा परफेक्ट तरीके से नहीं बना पाते हैं? आपका भी डोसा जो है तवे के चिपक जाता है या फिर निकलता ही नहीं है या फिर फैलता नहीं है, स्प्रेड नहीं होता है। तो इन सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन आज मैं लेके आई हूँ। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ जो इडली डोसा और सेट डोसा उत्तपम का जो बैटर होता है ना, उसको किस तरह से बनाएँ कि परफेक्ट डोसा इडली बनकर तैयार हो जाए। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसमें सारी टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले बैटर को बनाने के लिए हमें चावल की ज़रूरत लगेगी। तो यहाँ पे है ना मोटे वाले चावल लेने हैं आपको। तो यहाँ पे मैंने पूरे ना चार कटोरी चावल लिए हैं। कोई भी एक कटोरी या कप आप मेजरमेंट के लिए ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो चावल आपको लेना है वो हमेशा मोटे वाले लेना है। वैसे नॉर्मली मार्केट में इडली के जो चावल होते हैं ना वो भी मिल जाते हैं। अगर नहीं है तो कोई भी आप मोटे वाले चावल ले सकते हैं। बासमती राइस आपको नहीं लेना है, कोशिश करना है जो मोटे वाले चावल होते हैं वही आपको लेना है। और इसमें डाल देनी एक कटोरी उड़द की दाल। तो जो ये उड़द की दाल है ये इस छिलके निकली हुई है। साबुत उड़द भी मिलते हैं मार्केट में जिसके छिलके निकले हुए होते हैं, वो भी आप ले सकते हैं। और इसमें डाल देंगे हम एक से डेढ़ चम्मच मेथी दाना। तो इन सब चीज़ों को साथ में ही गला लेना है आपको। तो इनको जो है ना गलाने से पहले आपको अच्छे से वॉश कर लेना है तीन से चार बार पानी से। जब तक कि इस तरह का वाइट वाइट पानी आता रहे तब तक के लिए आपको अच्छे से वॉश करना है ताकि इनकी सारी गंदगी जो है ना वो निकल जाए। तो अच्छे से आपको वॉश कर लेना है और उसके बाद हम इन्हें सोक करने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार बार अच्छे से वॉश कर लिया है। अब साफ़ पानी हम इसमें डाल देंगे गलाने के लिए। पानी भी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। यहाँ पे मैंने एक लोटा भर के मतलब दो से ढाई गिलास भर के पानी डाला है। इन्हें हम अच्छे से गलाने के लिए रख देंगे। मैंने यहाँ पे ओवरनाइट रखा था। आप कम से कम चार से पाँच घंटे तो इन्हें भिगाना ही भिगाना है। तो अभी देख सकते हैं हल्के हल्के से इनमें बबल आ रहे हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। दाल और चावल अच्छे से गल गए हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पे पीसते वक्त आपको ध्यान रखना है, जो इनका पानी है इस पानी को हमें फेंकना नहीं है। इसी पानी को थोड़ा थोड़ा डालते हुए हमें इन्हें पीस लेना है। इस पानी की वजह से जल्दी से हमारा जो बैटर है ना फर्मेंट हो जाएगा। तो इस पानी को फेंकना नहीं है और अलग से पानी भी यूज़ नहीं करना है। कोशिश करना है कि आपको इसी पानी के साथ आप पीस ले। तो थोड़ा थोड़ा जार में डालिए और इस तरह से आपको पीस लेना है। आप एक बार फिंगर में इस तरह से चेक कर लें कि ये बिल्कुल स्मूथ बैटर की तरह हो, तभी आपको इसे मतलब इतना इसे पीसना है कि ये चिकना बैटर हो जाए एकदम से। तो अभी देख सकते हैं इसका जो कंसिस्टेंसी है ना वो भी परफेक्ट है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है ना ही बहुत ज़्यादा रनी है। तो इस तरह से सारा जो है ना पीस लेना है आपको। तो यहाँ पे मैंने पीस के और सब इस तरह से निकाल लिया है। अब हम इसे फर्मेंट होने के लिए रख देंगे।
तो आपको बिल्कुल भी पानी वगैरह दूसरा यूज़ नहीं करना है। और अभी गर्मियों का मौसम है तो 10 से 12 घंटे में अच्छे से फर्मेंट हो जाता है। अगर आप और जल्दी से फर्मेंट करना चाहते हैं तो मतलब पाँच से छः घंटे में करना चाहते हैं तो जिसे आप धूप में रख सकते हैं इसको एक दो घंटे तो ये जल्दी से फर्मेंट हो जाएगा। अगर आप धूप में नहीं रखना चाहते तो कोई भी साइड में आप गर्म जगह पे इसे रख दें तो ये अच्छे से फर्मेंट हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे इसको बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर रही हूँ क्योंकि ये वाला बर्तन जो है बहुत छोटा लग रहा था, हो सकता है फर्मेंट हो, होने के बाद ये बाहर निकल जाए, तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा वाला पतीला ले लिया था इस तरह से और सारा बैटर ना इस तरह से डाल दिया है। अब आप चाहें तो इसको है ना आ, मतलब जो फॉइल पेपर आता है या फिर किसी भी चीज़ से अच्छे से रैप करके पैक करके रख सकते हैं, लेकिन अभी गर्मियों का मौसम था तो मैंने नॉर्मली थाली ढक के ही रख दिया था। और आप देख सकते हैं कितना अच्छे से फर्मेंट हो गया है बैटर। इस तरह से जब हम फर्मेंट कर लेते हैं तो हमें इसमें कोई भी बेकिंग सोडा, इनो वगैरह कुछ भी डालने की नीड नहीं होती है। बहुत ही अच्छे से हमारे डोसा, इडली, उत्तपम या फिर जो भी सेट डोसा हम जो भी इसे बनाना चाहें इसे बना सकते हैं। और इसको इस तरह से फर्मेंट करने के बाद में अच्छे से मिक्स करके और हम फ्रिज में एक हफ्ते तक रख सकते हैं। जब भी हमें बनाना हो फटाफट बना सकते हैं। तो आप चाहें तो वीकेंड पे आप कभी भी इसे बना लें, जब भी आपके पास टाइम हो, और पूरे हफ्ते तक आप अलग-अलग डिश इससे बना सकते हैं। अभी मैं आपको इस वाले बैटर से है ना डोसा बना के बताऊंगी। बहुत ही अच्छे से डोसा बन जाता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है और आ, मतलब इतना क्रिस्पी बनता है ना डोसा कि आप खाते रह जाएंगे। तो बस इसमें थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालना है। और अगर आप नॉर्मल वाला डोसा बना रहे हैं तो बस इस घोल को जो ये बैटर है ना इसको थोड़ा सा पतला करना होगा। अगर सेट डोसा वगैरह बना रहे हैं तो पतला करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम नॉर्मल वाला डोसा बना रहे हैं इसलिए इसमें थोड़ा सा पानी डाला है। लगभग एक चाय का कप होता है ना उतना पानी आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि इसकी कंसिस्टेंसी है ना थोड़ी सी रनी होनी चाहिए इस तरह से। तो बस इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना है, ज़्यादा मसाले वगैरह में से कुछ भी डालना नहीं है। और अभी जो मैं <clears throat> डोसा आपको बता रही हूँ बिल्कुल सिंपल वाला बता रही हूँ, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका मसाला डोसा भी बना के बताऊँगी। तो अभी एक चम्मच इस तरह से डालना है और हल्के हल्के हाथों से इसे इस तरह से फैलाना है कि इसकी जो फ्लेम है ना मीडियम पे ही रखना है, मतलब बहुत ज़्यादा हाई पे नहीं रखना है। और बहुत ही अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। और लेकिन जो चम्मच या फिर कटोरी आपको ले लेनी है स्प्रेड करने के लिए, जो इस तरह से नीचे से फ्लैट हो, तो अभी गैस का फ्लेम हम मीडियम पे ही रखेंगे। आप चाहे तो इसको घी के साथ भी बना सकते हैं। अभी मैंने तवे पे कुछ भी नहीं लगाया था, मतलब नॉन स्टिक तवा लिया है मैंने और नीचे ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं लगाया है, बस ऐसे ही इसको स्प्रेड कर दिया है। आप चाहे तो बिना एक भी बूंद घी या तेल लगाए भी इस डोसे को बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पे हल्का सा ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, जिस तरह से हम पराठे में लगाते हैं इस तरह से। और देखो इस तरह से इसे स्प्रेड कर देना है ऑयल को भी। और उसके बाद है ना मीडियम फ्लेम पे ही इसे जो है थोड़ा थोड़ी देर के लिए हमें नीचे के एक साइड से पकने देना है।
और इसको है ना हाई फ्लेम पे एकदम से नहीं बनाना। अगर आप हाई फ्लेम पे बनाओगे तो ये क्रिस्पी नहीं होगा, ये सॉफ्ट हो जाएगा। निकल तो जाएगा तवे से लेकिन बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा। तो कुछ छोटी छोटी बातें होती है जो ध्यान रखनी होती है परफेक्ट डोसा बनाने के लिए। यहाँ पे आप इसको मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे अगर इसको सिकने देंगे नीचे से तो ये अच्छे से ना क्रिस्पी हो जाएगा और बहुत ही आसानी से निकल भी जाएगा। तो जब ऊपर की साइड में हल्का हल्का ब्राउन कलर दिखने लग जाए तब तक के लिए हमें इसे सिकने देना है। और अगर डोसे की साइज़ बड़ी है तो आप इस तरह से तवे को साइडों से भी अच्छे से मतलब थोड़ा सा हम सेक लेंगे ताकि जो इसकी साइड है ना वो एकदम वाइट ना रहे। और डोसे का कलर आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप जितना नीचे से ब्राउन करना चाहें या फिर वाइट रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। अभी आप देख पा रहे होंगे कि जो इसकी साइडों की जो किनारे ना वो ऑटोमेटिकली छूटने लग गई है, मतलब ये खुद ब खुद ही ऊपर उठने लग गया है इतना अच्छे से। मतलब जो बैटर हमारा बना था कि डोसे को निकालने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप सिंपल आयरन वाले तवे पे भी बना सकते हैं। मैं नेक्स्ट वाली वीडियो में आपको ज़रूर से बताऊंगी सिंपल वाले तवे पे भी। अभी तो मैंने आपको सिर्फ नॉर्मल इसी तवे पे बताया है। और अभी देख सकते हैं आप कितनी आसानी से निकल गया है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती, बहुत ही अच्छे से इसका जो डोसा है ना बन जाता है। और इसी बैटर से आप इडली वगैरह भी बना सकते हैं, कोई भी इनो वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, इतना अच्छे से ये फर्मेंट हो जाता है। तो ये देखिए आप इस तरह से मैंने डोसा बना लिया था और कितना अच्छे से और एकदम क्रिस्पी और कुरकुरा बना था। इसी तरीके से मैं दूसरा वाला भी आपको बता देती हूँ। दूसरा वाला भी सेम वे में मैंने स्प्रेड कर लिया था और हल्का हल्का ऑयल डाल दिया इसके ऊपर और इसी तरह से इसे सेक लेंगे नीचे की साइड से। जल्दबाजी नहीं करना है, अगर जल्दबाजी करेंगे तो निकल तो जाएगा लेकिन बहुत सॉफ्ट बनेगा, तो इस बात का ध्यान रखना है। और बहुत ही आसानी से इस तरह से आप डोसा बना सकते हो। अगर आप मसाला डोसा बनाना चाहते हो तो इसके बीच में आलू की फीलिंग या फिर जो भी आप फीलिंग इसमें डालना चाहें वो डाल के बना सकते हैं। तो मैं डेली आपके लिए न्यू न्यू रेसिपीज़ लेके आती रहती हूँ जो बहुत ही हेल्पफुल होती है। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.